जहन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने माले हैं Tally ERP 9 के विशे में दोस्तों अगर आपको Tally subject या Tally course की थोड़ी भी जानकारी है तो Tally ERP 9 का नाम आपको कभी न कभी सुनने मिला होगा लेकिन दोस्तों अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो आज के इस वीडियो में हम complete समझेंगे कि आखिरिये Tally ERP 9 क्या है इसका use क्या है और इसका use कहां पर किया जाता है तो चली दोस्तों start करते हैं और जानते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि आखिरिये Tally ERP 9 क्या है तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि Tally ERP 9 basically एक accounting software है जिसको आज के जादतर businesses के द्वारा अपने data को manage करने के लिए use किया जाता है अब आप सोच रहूंगा कि आखिरी accounting softwares क्या होते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा accounting softwares वो software होते हैं जो किसी भी business के current और real time data को manage करने का काम करते हैं business का data से मेरा मतलब ये है कि कोई भी business जो run कर रहा है उसका बहुत सारा data होता है जैसे उसके sales का data हो गया, उसके purchase का data हो गया इसके inventory और stocks में क्या-क्या है वो सारा data हो गया उसके payments का data हो गया, profit and loss का data हो गया कितने employees काम करें वो data हो गया उनकी salary क्या है उनकी salary की balance sheet क्या है यह जितना भी data एक business के अंदर आज use किया जाता है इस सभी को Tally ERP 9 software manage करता है इसको वहाँ पर record करता है अपने अंदर real time position पर दोस्तों यहाँ पर यह जो Tally ERP 9 है इसको use करने का मुख्य कारण यह भी है कि यह काफी तेजी से high speed में work करता है जिससे समय की बचत होती है साथ ही इसकी जो काम करने की accuracy है यानि कि गलती करने की जो संभावना है इस application या फिर इस software में वो ना के बराबर होती दोस्तों इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो भी लोग Tally ERP 9 software को use करना चाहते हैं अपने business के लिए अपने data को manage करने के लिए तो यहाँ पर उनको एक इसका license होता है वो खरीदना होगा इसके बाद वो इसके full version को आसानी से अपने system पर use कर सकते हैं तो यहाँ पर बात करें कि आखिर वो कौन-कौन से फायदे हैं जो कि Tally ERP 9 software को use करने से मिलते हैं किसी भी business को तो यहाँ पर जो सबसे पहला फायदा है वो है language से related दोस्तों इस software के अंदर आपको कई सारी languages मिल जाती हैं कह सकते ही employee work करता है उसको यहाँ पर अपने data को loss करने की कोई भी यहाँ पर आपको attention लेने की जूरत नहीं होती है क्योंकि इसके अंदर एक backup feature दिया जाता है जो उस इस्तिधी में काम आता है जब आपके system में किसी भी कारण कोई खराबी आ जाए वो बंद हो जाए चानक से कुछ दिक्कत आ जाए तो यहाँ पर जो भी data उसके अंदर store किया गया है जो भी data उसके अंदर manage किया गया है वो उसी के अंदर एक backup के तोर पर पड़ा रहता है और system के बापस आते ही वो data भी वहाँ पर वापस आ जाता है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह जो Tally ERP9 software है इसको आज Windows और Linux से समित बहुत सारे अलग-अलग operating systems पर आसानी से use किया जा सकता है इसी के साथ दोस्तों ऐसा भी नहीं है कि इस software को सरे भारत के बिजनेसेस के दोरा use किया जा रहा हूँ इसको आज दुनिया वर के लगवग 41 अलग-अलग countries के दोरा उनके बिजनेसेस के दोरा उनके data को manage करने के लिए use किया जा रहा है दोस्तों मैं उमीद करूँगा कि मेरी इस वीडियो से आपको कुछ information कुछ knowledge मिली होगी और ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को like करें share करें और चैनल को subscribe करें और ऐसे knowledgeful और interesting वीडियो को देखने के लिए